आप लोग देख रहे होंगे कि झारखंड की राजनीति में एक नाम अभी काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, वो है यहाँ के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। और आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने इनको देख भी रहे होंगे। इन पर इन पर आप देखिए कई आरोप लग रहे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप भी लग रहे हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और याद रखिए, अगर इस तरह के राजनेता चर्चा में रहते हैं तो हमें अपने देश के राजनेताओं के बारे में कम से कम एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए कि इनका एजुकेशन यानी कि शिक्षा किस तरह से है इनकी, इनका फैमिली बैकग्राउंड, पारिवारिक बैकग्राउंड क्या है, इनका राजनीतिक सफ़र अभी तक किस तरह का रहा है, इनके इनसे जुड़े हुए विवाद कौन-कौन से हैं। तो पहले एक बार आप लोग झारखंड को देख लीजिए। ये आप देखिए कि हमारा प्यारा भारत है, इसमें आपको झारखंड देखने को मिल जाएगा। रांची इसकी राजधानी है। और आपको मालूम होना चाहिए कि 15 नवंबर सन 2000 में बिहार से अलग करके झारखंड को एक नया राज्य बनाया गया था। पहले झारखंड बिहार का हिस्सा हुआ करता था। और आप देखेंगे इसकी सीमा बिहार से लगती है, उत्तर प्रदेश से लगती है, छत्तीसगढ़ से लगती है, उड़ीसा से लगती है और पश्चिम बंगाल से भी लगती है। रांची इसकी राजधानी हो गई। और यहाँ विधानसभा में इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छः सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। कितनी? चौदह सीटें हैं। अब बात करते हैं हम लोग हेमंत सोरेन के बारे में। इनका नाम हेमंत सोरेन है और इनका जन्म होता है 10 अगस्त 1975 में। आप सभी जानते हैं कि 1975 वही साल है जब हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था। और आप सभी जानते हैं कि उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। तो 10 अगस्त 1975 में नेमरा रामगढ़ जिला बिहार में इनका जन्म होता है। जो नेमरा है ना, ये अब झारखंड में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? झारखंड में पड़ता है। लेकिन 1975 में झारखंड बिहार का ही हिस्सा था। और ये अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी से आते हैं। इनकी जाति कौन सी है? अनुसूचित जनजाति। और देखिए, एक देश का दुर्भाग्य कहिए आप लोग कि जब भी हम लोग किसी नेता के बारे में या किसी और व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो उसका जाति धर्म जरूर देखा जाता है। इनके पिता की बात करें तो सीबू सीबू सोरेन इनके पिता का नाम है। और आप सभी जानते हैं कि इनके पिता भी राजनेता थे, पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं, आदिवासी आदिवासी नेता रहे हैं। क्या रहे हैं? आदिवासी नेता रहे हैं। और आप देखेंगे, अगर आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो आपको इनके पिता की पिक्चर दिखाई दे रही होगी। फिर आप देखेंगे कि इनकी माता का नाम रूपी सोरेन, जो किसान से थी, एक तरह से घरेलू महिला थी। इनकी पत्नी कल्पना सोरेन व्यवसायी हैं, बिजनेसमैन हैं। इनके दो बच्चे हैं। और आप लोग इनकी पत्नी को भी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इनके बच्चों को भी आप लोग स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे।
फिर आप देखेंगे कि अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो पटना हाई स्कूल पटना से इन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा ली। उसके बाद बिरला प्रौद्योगिकी संस्थान मैसरा रांची झारखंड से आगे की शिक्षा पूरी करते हैं। और आप सभी जानते हैं कि व्यवसाय की बात करें तो भारतीय राजनेता हैं। और जो झारखंड मुक्ति मोर्चा है ना, जेएमएम, इसके क्या है, नेता है, इसी से पा-, इसी पार्टी से जुड़े हुए हैं। और झारखंड मुक्ति मोर्चा की बात करें तो आप देखेंगे 1972 में इस पार्टी का गठन हुआ था। और झारखंड में आप देखिए इसका काफ़ी विस्तार है। राजनीतिक यात्रा की बात करें अगर हम लोग हेमंत सोरेन की, तो आप देखेंगे 2005 में झारखंड विधानसभा चुनाव लड़ा इन्होंने, लेकिन वह स्टीफन मरांडी से चुनाव हार गए थे। जब 2005 में ये पहली बार विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं तो इन्हें हार का सामना करना पड़ता है। और याद रखिए आप सभी को अगर विधायकी का चुनाव लड़ना है, एमएलए का चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। और आप लोग कहेंगे कि विधायक का चुनाव कैसे होता है, तो इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी हो गई तो वोटर सूची में आपका नाम भी जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। 24 जून 2009 में उन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में चुना जाता है। और आप सभी जानते हैं कि राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। और जो राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है ये आपके विधायकों के द्वारा होता है, एमएलए के द्वारा किसका, राज्यसभा सदस्य का चुनाव होता है। 4 जनवरी 2010 को वह झारखंड के दुमका निर्वाचन क्षेत्र से विधायक चुजा-, चुने जाने के बाद राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया इन्होंने, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब आप लोग एक से ज़्यादा सदन के आप लोग सदस्य बन जाते हैं, चुने जाते हैं, तो आपको एक ही सदन की सदस्यता अपने पास रखनी होती, बाकी का इस्तीफा देना होता है। 2009 में उन्हें झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। 10 सितंबर 2010 में उन्हें झारखंड की उप मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया था। कब? ये 2010 की बात है। फिर आप देखेंगे 13 जुलाई 2013 को हेमंत सोरेन को झारखंड के पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। तो पहली बार ये 2013 में झारखंड के मुख्यमंत्री बने थे। और 23 दिसंबर 2014 को वह बरहेट विधानसभा क्षेत्र से विधायक के रूप में चुने जाते हैं। और 2014 के में झारखंड विधानसभा चुनाव में भाजपा को यानी कि भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिलता है। और 8 जनवरी 2015 में उन्हें विपक्ष के नेता के रूप में नामित किया जाता है। फिर आप देखेंगे 23 दिसंबर 2019 को उन्हें फिर से झारखंड विधानसभा चुनाव में बरहेट विधानसभा सीट से विधायक के रूप में चुने जाते हैं। और वो 2019 में उन 29 दिसंबर 2019 को हेमंत सोरेन ने झारखंड के 11वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली और अभी वर्तमान में वो झारखंड के मुख्यमंत्री हैं। आने वाले समय में इनकी राजनीतिक यात्रा किस तरह से होती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसके लिए सबसे अच्छी बात रहती है कि आप लोग कम से कम एक न्यूज़पेपर हो, न्यूज़पेपर को पढ़ते रहा करिएगा। वैसे भी आजकल आप लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं तो वहाँ से भी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं।
इनसे विवाद भी जुड़ा रहा है। वर्ष 2017 में झारखंड के सीएम रघुवर दास ने हेमंत सोरेन को झारखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में आमंत्रित किया था, लेकिन हेमंत ने यह कहते हुए निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया था कि सम्मेलन भूमि हथियाने वालों का एक महाचिंतन शिविर है और यह आदिवासियों आदिवासियों और आप देखेंगे मूलवासियों और राज्यों के किसानों की भूमि को लूटने के लिए आयोजित किया जा रहा है। और अभी भी आप देखिए इन पर विवाद चल रहा है। क्या चल रहा है? विवाद चल रहा है। और इनकी प्रधानमंत्री जो मुख्यमंत्री की कुर्सी है उस पर भी खतरा मंडरा रहा है। क्या दिख रहा है? खतरा मंडरा रहा है। आप देखेंगे कि हेमंत सोरेन सोरेन को चुनाव आयोग ने भी नोटिस भेजा था। क्या किया था? और एक तरह से अयोग्यता से जुड़े केस में उन्हें चुनाव आयोग की तरफ से नोटिस भी भेजा गया था। लाभ के पद के को लेकर एक तरह से नोटिस भेजा गया था। तो याद रखिए इस तरह का जो भी नेता चर्चा में रहता है उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर अपने पास रखा करिएगा। और भी किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।